दम आलू बनाने के लिए यह तवा मैंने गरम कर लिया है और 5-6 ब्लेक पेपर कॉन इसमें डाल देंगे और डालेंगे एक टीस्पून के आसपास जीरा जीरा और दो टेबल स्पून डालेंगे यह अखा धनिया इसके अंदर डाल देंगे और डालेंगे इस पर पांच यह सुखी कस्मेरी लाजमेच आप कोई भी ले सकते हैं इस तरह से काटी हुई और यह एक वीड हो चुका है मसाले से खुचबवा शुरू होगा तुरन गैस बंन कर देंगे और हमारा यह मसाला तुरन दूसरी प्लेट में ट्रांसपर कर लेंगे ताकि जह रखान है तो मसाले हमेरे दृड़िंग जार में लेकि इसको अच्छे ऐसे पीष लेंगे तो इस तरह से हमने ये दरदड़ा कोस्ली ग्राइंड कर लिया है मसाला हमने अब इसको तो धकन बन कर देंगे कि इसकी जो फ्रेग्रंस से खुस्बू हो बरतर आ रहे है आई अब एक फ्राइंग पेन में ये 5-6 टेबल स्पून में ओयल गरम कर लिया सबसे पहले इसमें ये ये वन टी स्पून की आसपास है और एक टेबल स्पून डालेंगे इस पर बारीक कटी हुई ये अधर जिंजर और दारलिक एक एक टेबल स्पून फाइनली चॉप किया हुआ हुआ ये बाट चला लेंगे और तुरंट डालेंगे इस पर ये मैंने 20-25 जो है बैबी पोटेटो छोटे वाले आलू मैंने हुबाल के कंप्लिट करके रेडी रखा था ये इसके अंदर डा देंगे और एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे पांच मीड हो चुका है बरतन से कवर हटा लेंगे और देख लेते हैं ये क्रिस्पी कुरुकुरे चट पटे दमालू अब आये इसमें डालते है एक जो है ये वाली चमच ये पीची हुई सॉल्ट एक चमच और अब जो हमने ये मसाला रेडी करके कूट के पीच लिया था अब ये इसके अंदर डाल देंगे वाव वाव वाट ब्यूटिफुल देख सकते हम डालेंगे ये थोड़ा सा ब्लेक पेपर पाउडर ये और इसमें डालेंगे ये एक टीस्पून से थोड़ा ज्यादा अम चुर का पाउडर बिल्कुल चट पटे जो है टेस्ट के लिए अम चुर पाउडर ये यहाँ पर बिल्कुल स्लो रखा हुआ है और दो मीड के लिए इसको ढखके कुप करेंगे और ये दो मीड हो चुका है बरतन से कवर हटा लेंगे और अब इसमें डालेंगे नमक स्प्रिंकल करेंगे एक टीस्पून के आसपास और है बिल्कुल ऑफनल है और इस बार चला लेंगे अच्छे से और रेडी है हमारे ये कुर्पूरे क्रिस्पी और चट्पटे दमालू